Hello guys, welcome back to our channel college tutor. So आज ये हमारे रिवीजन सीरीज का नेक्स्ट वीडियो है जिसमें हम unit 5 ऑफ entrepreneur कवर करेंगे। ठीक है, ये बहुत इजी यूनिट है, ये ध्यान रखना। फर्स्ट uh, क्वेश्चन जो फर्स्ट क्वेश्चन uh, जो बेसिकली हर साल पूछा जाता है कि what is S S I, that is small scale industries. Small scale industries होती क्या है? सो एस एस आई, सबसे पहले एक बात ध्यान रखना, मैं इसके कुछ बता देता हूँ कि ये एम एस एम ई में रजिस्टर्ड होती है। ठीक है, ये स्केल में छोटी है तो ये प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं करती, ये बस लोकल एरिया कवर करती है। इतनी बात आप अपने दिमाग में बिठा लो। ठीक है, अब इसको हम डेफिनेशन पर आते हैं। सो एस एस आई वो एक इंडस्ट्री होती है जो मैन्युफैक्चरिंग, सर्विस और प्रोडक्शन करती है, but on a small scale या माइक्रो स्केल लेवल पर। ठीक है, इतनी बात समझ गए? ओके, सो इसके हम प्रॉपर डेफिनेशन देख लेते हैं। So S S I are those industries in which manufacturing, providing service, production are done on a small scale level. ठीक है, अब इसके एग्जांपल्स कौन कौन से हैं सर, एग्जांपल और बता दो इसके। सो इसके एग्जांपल्स हैं स्कूल स्टेशनरीज, कैंडल्स का प्रोडक्शन एंड स्मॉल टॉयज का प्रोडक्शन। ये आपकी एसएसआई के अंडर आती है। ठीक है, अब भी बस तुम साढ़े सात नंबर में इतना तो लिखोगे नहीं, तुम्हें और भी कुछ कंटेंट चाहिए, तो उसमें लिखना है कि it play a important role in social and economic development of India. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक हमारी इकोनॉमी को डेवलप करने में। उसके बाद इस इंडस्ट्री में वन टाइम इन्वेस्टमेंट होती है। किस पे इन्वेस्टमेंट होती है? मशीनरी और प्लांट पे। ठीक है, और सर ये आ, ये एसएसआई किस टाइप के फॉर्म के ऑर्गेनाइजेशन होते हैं? ये होते हैं आपके स्मॉल स्केल या फिर पार्टनरशिप। इतनी बात समझ में आ गई? हाँ जी सर। अब इसके कुछ करेक्टर्स देख लेते हैं, करेक्टर्स और इंपॉर्टेंस या role of SSI in Indian economy. So इसकी करेक्टरिस्टिक्स हैं ऑनरशिप। पहली ऑनरशिप किस, किसको जाती है? जैसे मैंने बताया पार्टनरशिप फर्म होती है या फिर स्मॉल या फिर सोल प्रोप्राइटरशिप होता है। ठीक है, उसके बाद इसकी रीच लिमिटेड है, जैसे मैंने पहले बताया था स्टार्टिंग में कि ये बस एक लोकल एरिया कवर करती है, ये लार्ज एरिया कवर नहीं कर पाती। ठीक है, इसके बाद ये लेबर इंटेंसिव होती है, ये ये आपकी मशीनरी या फिर कैपिटल इंसेंटिव नहीं होती। उसके बाद ये बहुत फ्लेक्सिबल होती है, मतलब तो समझाने की जरूरत नहीं है। उसके बाद जो इसका रिसोर्सेज हैं, जो ये रिसोर्स यूज करती है वो लोकल और जो रिसोर्स अवेलेबल है मार्केट में उनको ही यूज करती है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई? हाँ जी सर। अब इसका सर रोल बता दो, जैसे सब इंडस्ट्री के रोल होते हैं इसका भी कुछ रोल बता दो आप। सो, इसकी इंपॉर्टेंस और रोल एक ही है, इतना बस याद रखना है आपको। क्या सर? तो टोटल प्रोडक्शन, सो ये कुछ स्टैटिक है कि जितना भी इंडिया में टोटल प्रोडक्शन होता है उसका 40% प्रोडक्शन एसएसआई करता है। ठीक है, मतलब इसका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है प्रोडक्शन में।
ऑलराइट, देन ये एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराता है। उसके बाद ये एक्सपोर्ट करता है। एक्सपोर्ट कितना सर? ये करता है 45 से 55% ऑफ ऑल एक्सपोर्ट, जितना भी इंडिया में होता है उसका, अ, 45 या फिर 55% ये एक्सपोर्ट करता है हर साल, ठीक है, जिसमें से 35% आपका डायरेक्ट होता है और 15 टू 20% आपका इनडायरेक्ट होता है। उसके बाद जो ये, अ, ये वेलफेयर भी करता है, ये, ये, अ, जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है, ये स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाता है, जैसे मैंने बताया कि एम्प्लॉयमेंट देता है तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अपने आप बढ़ेगी। उसके बाद ये लेस या फिर नो वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज, मतलब कि रिसोर्सेज का अच्छी तरह यूज करता है। ये हो गया आपका एसएसआई का कॉन्सेप्ट, ठीक है, इसके कैरेक्टर्स एंड इंपॉर्टेंस। अब आते हैं फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। सो, uh, फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में, uh, पांच हैं बेसिकली जो हमारे, uh, सिलेबस में है, बट मैं एक एक्स्ट्रा करा दूंगा जिससे कि कुछ आपको कंफ्यूजन ना हो। सो, पहला है सो, uh, uh, सोल प्रोपराइटर, ठीक है, जिसको हम सिंगल ऑनरशिप के नाम से जानते हैं। उसके बाद है आपका partnership, then Hindu joint Hindu family, उसके बाद joint stock company and then cooperative society. ये हमारे सिलेबस में है। और एक और है जॉइंट वेंचर। जॉइंट वेंचर मैंने क्यों लिया, जिससे कि आप जॉइंट स्टॉक और जॉइंट वेंचर में कंफ्यूज ना हो जाओ, ठीक है। कुछ फैक्ट्स बता दूं भाई, सोल प्रोपराइटर आपके सिविलाइजेशन के टाइम से चलता आ रहा है, ठीक है। और जो, अ, जो जॉइंट हिंदू फैमिली है वो पार्टनरशिप एक्ट में काम नहीं करता, वो करता है हिंदू लॉ के अंडर काम, ठीक है। जॉइंट स्टॉक कंपनी जो फर्स्ट स्टार्ट हुई थी वो इटली में हुई थी, ये आपको कुछ बात याद रखनी है। उसके बाद जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है उसका मेन एम क्या है, उसका मेन एम है सर्विस प्रोवाइड करना, मतलब इसको प्रॉफिट से कुछ लेना देना नहीं है, ये आपका सर्विस प्रोवाइड करता है, ठीक है। ये हो गया आपके basic form of, uh, business organisation. अब इसके मेरिट्स, करेक्टर और डीमेरिट्स पर आते हैं। सो, मैंने इसका करेक्टर लिखे नहीं है, मैं ऐसे ही बता दूंगा, बहुत इजी से हैं और बहुत सिंपल भी हैं। सबसे पहला सोल प्रोपराइटर, जैसे मैंने बताया कि इसमें सिंगल ऑनरशिप होती है, आप इसके करेक्टर में सिंगल ऑनरशिप डाल देना। दूसरा ईज ऑफ सिंपल फॉर्मेशन, इसको हम आसानी से फॉर्मेशन कर सकते हैं। इसका मैनेजमेंट बहुत स्मूथ होता है, वो भी इसका करेक्टर है। इसमें डिसीजन हम जल्दी से जल्दी ले सकते हैं क्योंकि इसमें हमारे ज्यादा पार्टनर नहीं होते, ये भी आपका करेक्टर हो सकता है। देन मोटिवेशन, मोटिवेशन कैसे भाई, आपके पास ही सारे रिवॉर्ड सारे प्रॉफिट आते हैं, तो इसमें मोटिवेशन आता है कि मैं और अच्छा काम करूं, ठीक है। और इसमें कस्टमर के साथ पर्सनल टच होता है। बात समझ में आ रही है? हाँ जी सर आ गई। ये है आपके मेरिट्स। अब आते हैं डीमेरिट्स पर। डीमेरिट्स हैं भाई, इसमें रिसोर्स, जो फाइनेंशियल रिसोर्स है बहुत लिमिटेड है, इसमें मैनेजमेंट इतना खास नहीं होता क्योंकि बस इसमें सिंगल माइंड होता है। इसमें कॉन्टिन्यूटी, लैक ऑफ कॉन्टिन्यूटी, मतलब जिसका अगर उसका मन नहीं करेगा, लैक ऑफ कॉन्टिन्यूटी का मतलब इसमें यह होता है कि अगर एक इंसान जो बिजनेस चला रहा है अगर उसकी डेथ हो गई तो ये बिजनेस ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका lack of continuity. Then growth बहुत लिमिटेड है, क्यों? क्योंकि इसमें सिंगल ऑनरशिप होती है और लायबिलिटी इसमें अनलिमिटेड है।
ये हो गया आपका सोल प्रोपराइटर का। अब बात करते हैं हम पार्टनरशिप की। पार्टनरशिप के कुछ मेरिट्स हैं और क्या कहते हैं आप कुछ करेक्टर हैं जो कि बहुत सिंपल हैं। इजी फॉर्मेशन करेक्टर में डाल सकते हो, ये आपके मेरिट्स भी हैं। फ्लेक्सिबिलिटी आप करेक्टर में डाल सकते हो, ये भी आपके मेरिट्स भी हैं। पार्टनरशिप होती क्या है भाई, दो या फिर दो से ज्यादा बंदे जब कुछ मिलकर काम करते हैं वो आपकी पार्टनरशिप होती है। तो इसका एक और करेक्टर है कि ये सिंगल, ये इंडिविजुअल बेसिस पे काम नहीं करता, इसमें ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं, वो इसका करेक्टर है। उसके बाद इसमें रिस्क डिवाइड होता है, हाँ जी सर होता है। क्यों? क्योंकि इसमें एक से ज्यादा बंदे काम करते हैं, तो ये, ये भी आपका करेक्टर हो सकता है, ठीक है। उसके बाद स्ट्रॉन्ग क्रेडिट, क्रेडिट पोजीशन, क्योंकि एक से ज्यादा जने हैं तो आपकी क्रेडिट पोजीशन अच्छी होगी। और मैनेजरियल स्किल्स अच्छी होती हैं क्योंकि इसमें एक से ज्यादा बंदे होते हैं, एक से ज्यादा माइंड होते हैं, तो इसमें मैनेजमेंट अच्छी तरह हो पाता है। उसके बाद सर इसकी खामियां क्या हैं, इसके डिसएडवांटेज क्या हैं, तो इसके हैं लिमिटेड सोर्स होता है इसमें। क्यों? क्योंकि इसमें हम ज्यादा इन्वेस्ट नहीं कर पाते। अगर हम इस पे ज्यादा इन्वेस्ट करेंगे तो ये आपकी ज्वाइंट स्टॉक कंपनी बन जाएगी। समझ में आ रही है बात? हाँ जी सर। इसमें लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है, ये आपको ध्यान रखना है, लायबिलिटी इसमें लिमिटेड नहीं होती, ठीक है। देन इसमें लैक ऑफ हार्मनी, इसमें कोऑर्डिनेशन अच्छा नहीं होता, इसमें प्रॉफिट भी डिस्ट्रीब्यूट होता है, ये इसका बिगेस्ट डिसएडवांटेज है। देन चांस ऑफ फ्रॉड, भाई कौन सा पार्टनर कैसा है हमको नहीं पता, तो इसमें फ्रॉड होने के चांस ज्यादा होते हैं। उसके बाद आता है आपका भाई joint stock company. Joint stock company का आ, इसके मेरिट्स क्या है, बेनिफिट ऑफ लार्ज स्केल, ठीक है। इसके वो क्या है, कैरेक्टर क्या है भाई, ये लार्ज स्केल होता है, इसमें फाइनेंशियल रिसोर्स अच्छे होते हैं, लायबिलिटी लिमिटेड होती है, रिस्क कम होता है, सोशल बेनिफिट होता है, ये मतलब सोसाइटी को बेनिफिट करता है, और इसमें इफेक्टिव मैनेजमेंट होता है। ये आपके कैरेक्टर बन सकते हैं। कैरेक्टर और क्या बन सकते हैं भाई, ये इसका फॉर्मेशन आसानी से नहीं हो सकता, इसमें बहुत सारे डॉक्यूमेंट सही होती है, ये भी इसका कैरेक्टर बन सकता है। डिसीजन डिले होता है क्योंकि भाई इसमें कुछ हायरार्की होती है जिसको आपको फॉलो करना पड़ता है, जिसकी वजह से आपको डिसीजन कभी-कभी बहुत डिले हो जाता है। इसमें पर्सनल टच नहीं होता कस्टमर के साथ, इसमें लैक ऑफ सिक्रेसी होती है, आपके डॉक्यूमेंट्स इधर से उधर हो सकते हैं। इसमें फ्रॉड होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, जैसे हमारे इंडिया में फ्रॉडेस्ट फ्रॉड होते जा रहे हैं। रिसेंटली अभी बैंक के साथ क्या फ्रॉड हुआ है, 45,000 करोड़ का अभी एक और कंपनी ने फ्रॉड कर दिया है, मैं कंपनी का नाम भूल रहा हूं, ठीक है। और उसके बाद डिफिकल्टी इन वाइंड अप, मतलब कि जब कंपनी हमको बंद करनी होती है वो हम आसानी से बंद नहीं कर सकते, इसमें काफी सारी फॉर्मेलिटीज होती हैं। बात समझ में आ रही है? हाँ जी सर आ रही है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पर जाते हैं आपके कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशन। ये क्या होती है? ये आपकी एक तरीके की सोसाइटी होती है जो आपके बेनिफिट के लिए, जो, जो, आ, जो एक सोशल वर्क के लिए काम करती है, वो आपकी प्रॉफिट के लिए काम नहीं करती। समझ में आ रही है बात? ठीक है। अब इसके मेरिट क्या है भाई, ये आ, No no complex information, ठीक है, no complex information. Then liability limited होती है, कंटिन्यूटी इसमें होती है। कंटिन्यूटी कैसे होती है कि अगर एक इंसान मर जाता है तो उससे बिजनेस खत्म नहीं होता, वेयर एज अगर सोल प्रोपराइटर में एक इंसान मर जाता है तो बिजनेस खत्म हो जाता है। इसका मेन मोटो क्या है? सर्विस मोटो है, इसका प्रॉफिट मोटो नहीं है। इसमें चीप प्राइस होती है, क्यों होते हैं? क्योंकि हमारा मोटो सर्विस है, प्रॉफिट नहीं है। इसमें टैक्स में एडवांटेज होता है भाई, इसमें इनकम टैक्स में कुछ डिडक्शंस हैं और ये वन ऑफ द डिडक्शंस में काउंट होती है। उसके बाद इसकी ऑपरेटिंग कॉस्ट बहुत कम होती है, ठीक है, बात समझ में आ रही है? हाँ जी सर आ रही है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में हम जाते हैं, इसके डीमेरिट्स क्या है। डीमेरिट्स हैं इसके lack of capital, lack of unity, lack of motivation, lack of secrecy, then lack of public confidence, ये आपके डीमेरिट्स हैं, ठीक है। मैं इसको इतना जल्दी जल्दी क्यों पढ़ा रहा हूं, क्योंकि मैं बस आपको एक ओवरव्यू देना चाहता हूं, ये इतने इंपॉर्टेंट है नहीं, अगर आएंगे तो आप कुछ लिख के आ जाओ, ठीक है। इसके बाद जो मेन क्वेश्चन है जो कि पेपर में आता भी है और आपको पता भी होना चाहिए, वो है कि भाई हम किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को चूज कैसे करें, ठीक है। तो उसके पॉइंट्स हैं आपकी कैपिटल रिक्वायरमेंट कैसी है। अगर आपकी कैपिटल रिक्वायरमेंट कम है, मतलब आप आ, मतलब आपके पास कैपिटल कम है तो आप सोल प्रोप्राइटर पे जाओ। अगर आपके पास कैपिटल ज्यादा है तो आप पार्टनरशिप पे जाओ, अपनी पूरी कंपनी खोल लो, वो आप ज्वाइंट स्टॉक पे जाओ, ठीक है। ओह सॉरी, मैं मैं आपको ज्वाइंट वेंचर बताना भूल गया। ज्वाइंट वेंचर वो कंपनी होती है जो एक या फिर एक से ज्यादा कंपनी मिलके काम करती है एक मोटिव पे। फॉर एन एग्जाम्पल, ऊबर किसके साथ पार्टनर पार्टनर कर रखी है इस टाइम अपने साथ? वोल्वो, ठीक है। वोल्वो और ऊबर पार्टनर पार्टनरशिप में है। पार्टनरशिप इन द सेंस मतलब कि उन दोनों का मोटो एक ही है और वो मिलकर काम कर रहे हैं, तो वो एग्जांपल है जॉइंट वेंचर कंपनी का, ठीक है। हीरो होंडा पहले थी, वो आपकी जॉइंट वेंचर कंपनी थी। मारुति सुजुकी वो भी पहले थी, वो भी आपकी आ, क्या कहते हैं जॉइंट वेंचर कंपनी थी। बात समझ में आ रही है? ठीक है सर, कॉन्सेप्ट अब अब कंफ्यूज मत होना। जॉइंट स्टॉक, स्टॉक आ गया मतलब कि आप शेयर होल्डर हो। शेयर होल्डर कब होगे? जब आपको पैसा इन्वेस्ट करने को मिलेगा, ठीक है। जॉइंट वेंचर, वेंचर मतलब कि कंपनी, आपने दो कंपनी जॉइंट कर रखी है या फिर दो से ज्यादा कंपनी फॉर सिंगल मोटो, ठीक है। अब अपने पॉइंट पे आ जाते हैं हम कि हम किसी भी फर्म को चूज कैसे करेंगे। पहला है कैपिटल रिक्वायरमेंट, दूसरा है रिस्क इन्वॉल्व। अगर आप रिस्क ज्यादा नहीं चाहते तो आप किसी नो आप आ, क्या कहते हैं सोल प्रोप्राइटर खोल लो, ठीक है। अगर आप रिस्क उसमें इन्वॉल्व ज्यादा होता है, अगर आप रिस्क चाहते हैं कि मुझे प्रॉफिट ज्यादा हो तो आपको रिस्क ज्यादा लेना पड़ेगा, ठीक है। देन लायबिलिटी, अगर आप लायबिलिटी अनलिमिटेड जाते हैं या फिर लिमिटेड चाहते हैं वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। स्केल ऑफ ऑपरेशन, आप के, कितना बड़ा स्केल पे काम करना चाहते हैं। अगर आप छोटे स्केल पे करना चाहते हैं सोल प्रोप्राइटर, बड़े पे पार्टनरशिप मीडियम पे होता है, बड़े पे होती है आपकी लार्ज स्केल जॉइंट स्टॉक कंपनी, ठीक है। लायबिलिटी में क्या, कोऑपरेटिव सोसाइटी में या फिर सोल प्रोप्राइटर में आप चूज कर सकते हो। ये मैं बता रहा हूं कि इनके बेसिस पर आप क्लासिफाई कर सकते हो कि आपके लिए कौन सा ऑर्गेनाइजेशन सुटेबल है, ठीक है। फ्लेक्सिबिलिटी आप कैसे चाहते हो, सीक्रेसी आप कैसे चाहते हो, गवर्नमेंट का रेगुलेशन कैसा है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, क्योंकि गवर्नमेंट का रेगुलेशन हर एक ऑर्गेनाइजेशन में है। अगर आप चाहते हो कि भाई वो उसका गवर्नमेंट को ऑर्गेनाइजेशन कम हो तो आप दूसरा खोलोगे, अगर आप चाहते हो कि ज्यादा हो तो आप दूसरी टाइप की ऑर्गेनाइजेशन खोलोगे। उसके बाद formation, formation in the sense कि आप ओपनिंग कैसे चाहते हो। अगर आप चाहते हो कि भाई वो आसानी से खुल जाए, आसानी से बंद हो जाए, तो आप कोई दूसरा लो। अगर आप चाहते हो कि बस आसानी से ना खुले, मतलब कि आप you know कुछ बड़ा काम करना चाहते हो, तो आपको बड़ी कंपनी खोलनी पड़ेगी, ठीक है। अब आते हैं इसका मेन पार्ट पे जो कि पेपर में पूछे जाते हैं, वो है आपका इंसेंटिव एंड सब्सिडी। इंसेंटिव क्या होता है आपको ये नॉर्मली पता होगा, या आपको वर्ड से पता चल गया होगा। Incentive it means any financial and non financial help to industry which engaging productivity of the organisation, ठीक है। इट इज मतलब यार ये सिंपल सी बात है, ये मोटिवेट करता है एंटरप्रेन्योर को सही डिसीजन लेने के लिए। ये फाइनेंशियल भी हो सकता है और ये नॉन फाइनेंशियल भी हो सकता है, ठीक है। इंसेंटिव के टाइप क्या क्या होते हैं, concession, subsidy, bonities, technical consultancy. मैं आपको एक कंटेंट दे रहा हूं लिखने के लिए, क्योंकि अगर इंसेंटिव आ जाए तो आप बस दो तीन लाइन, दो तीन लाइन में बंद ना करके आ जाओ, ठीक है। अब बात करते हैं सब्सिडी क्या होता है। सब्सिडी होती है भाई जो सिंगल सब्सिडी क्या होती है, आपकी कॉस्ट कम हो रही है, कैसे गवर्नमेंट ने कुछ आपको सब्सिडी, सब्सिडी दे दी। हाँ, उसमें एक वर्ड था बॉनिटीज। बॉनिटीज का मतलब क्या है? बॉनिटीज का मतलब है कुछ बोनस प्रोवाइड करना, या फिर ये एक टाइप की फाइनेंशियल एड होती है, ठीक है। अगर आप और कंटेंट चाहते हो तो उसके नीड और डाल दो कि भाई इसके नीड क्या है। जैसे मैंने बताया कि ये मोटिवेट करती है, किसको मोटिवेट करती है, ये एंटरप्रेन्योर को मोटिवेट करती है, तो यहाँ पे ये इसके नीड है। टू, टू करेक्ट, मतलब कि यार जो इम्बैलेंस होती है ना, सो, क्या कहते हैं सोसाइटी में, रिलीजन में, जैसे मैंने पहले भी बताया था कि कोई रिलीजन में, कोई एरिया में कोई बिजनेस आना नहीं चाहता, लेकिन सब्सिडी और इंसेंटिव अगर उस रिलीजन में ज्यादा दे दिए जाएं तो उसमें हर एक बिजनेस चाहेगा कि हम वहां पे बिजनेस खोलें, ठीक है। टू प्रमोट entrepreneurship, ये ये क्या कहते हैं entrepreneurship को प्रमोट करना, provided competitive strength, promote industrialisation to the country, ये इसके नीड्स हैं। अब इसके नीड्स तो आ गई, और कंटेंट चाहिए और ले लो, इसकी प्रॉब्लम और डाल दो, प्रॉब्लम इसके तुम आ, याद कर लेना। अभी जो चीज सरकार बोलती है क्या वो होती है? नहीं सर, बिल्कुल नहीं होती, ठीक है। इंसेंटिव और सब्सिडी सरकार ने तो बोल दिया, ठीक है, जो भी इसकी ऑर्गेनाइजेशन है, जो भी इसकी अथॉरिटी है, उसने बोल दिया कि हम देंगे, लेकिन क्या वो देते हैं? नहीं देते। वो आप डाल सकते हो। दूसरा ये ground for dishonesty, incentive and subsidy turn out to be ground of dishonesty. Second point है they have given scope for favouritism and रैपेंट करप्शन, ठीक है, ये करप्शन को बढ़ावा देता है, क्योंकि अगर आप सब्सिडी चाहते हो तो कुछ पैसे हमें भी दो, तभी हम आपको सब्सिडी देंगे, ठीक है। जहां करप्शन वहां सरकार, ये बात ध्यान रखना। They have become the seed for unethical business. भाई अगर सेम चीज मैंने बोली है, जहां सरकार वहां करप्शन। अगर आपको इंसेंटिव चाहिए आप हमें कुछ पैसे दो। करप्शन, पैसे देने वाला भी अनएथिकल होता है, पैसे लेने वाला भी अनएथिकल होता है, मतलब कि ये बीज है किसका, अनएथिकल बिजनेस प्रैक्टिसेस का, ठीक है। इसके अलावा मैंने कुछ यूनिट वन में एक टॉपिक छोड़ा है, अगर आपको याद हो, जो कि है आपका थ्योरी। यूनिट टू में मैंने एक टॉपिक छोड़ा है जो कि आपको याद हो, वो आप, वो है आपका environmental analysis. On the same way मैंने इस यूनिट में एक टॉपिक छोड़ा है जो कि आपका प्लांट लोकेशन। वो मैंने क्यों छोड़े हैं, वो टॉपिक कुछ इंपॉर्टेंट है, वो आपके मैं एक वीडियो में कवर करूंगा विद कुछ अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो कि सीसीएस ने दे रखे हैं अपने पास्ट ईयर पेपर में, ठीक है। इसी के साथ thank you for watching our video. Please like this video and share it with your friends. Happy learning.